नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही कमाल का टूल बताने वाला हूं जो है PDFelement के बारे में। और बहुत सारे लोग जो है PDF document का यूज करते हैं और उनको एडिट करने में कभी-कभी परेशानी होती है। किसी भी कंटेंट मैटर या PDF के अंदर बिलोंग कर रहे सिग्नेचर हो या आपका इमेज हो या कोई टेक्स्ट हो या किसी तरह का हाइपर लिंक अगर आपको ऐड करने हैं PDF document के अंदर, ऑलरेडी वो PDF document है और उसको आप एडिट करना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं, तो आपके लिए ये PDFelement जो सॉफ्टवेयर है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूल साबित होने वाली है। सबसे पहले आप ओरिजिनल फाइल का डुप्लीकेट बना ले, जिसे यानी आप एक न्यू डुप्लीकेट फाइल कॉपी कर ले और ये कॉपी किए हुए यानी डुप्लीकेट फाइल पर हम लोग एडिटिंग का काम करेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए गूगल में जाने हैं और PDFelement एक सॉफ्टवेयर है, एक टूल है wondershare के तरफ से, और PDFelement wondershare के साइट से ही आप इसे डाउनलोड करें, जो कि एक ट्रस्टेड सॉफ्टवेयर है। और इसे आप किसी भी विंडोज 7, 8, 10 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर या इवन मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर भी आप इसे डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं, इसका पूरी तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। सो डाउनलोड now पर क्लिक करें as per your operating system. अगर आप मैक यूजर हैं तो मैक के अकॉर्डिंग डाउनलोड करें और अगर आप विंडोज यूजर हैं तो विंडोज वाला टूल डाउनलोड करें। कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो यहाँ पर इनकी वेबसाइट के ऊपर हाईलाइट की गई है, जैसे PDF professional और स्टैंडर्ड, दो तरह की एडिशंस भी है। इन दोनों में क्या अंतर है वो आपको आने वाली कुछ सेकंडों में पता चल जाएगी। जब इस टूल को डाउनलोड करेंगे, राइट क्लिक करते हुए रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करते हुए इस टूल को सिंपली इंस्टॉल पर क्लिक करें और इसे सिंपली इंस्टॉल होने दें। कुछ सेकंड्स और मिनट का यहाँ पर टाइम लगेगा इंस्टॉल होने में। मीनवाइल आप यहाँ पर इनके वेबसाइट के ऊपर इस सॉफ्टवेयर के बाय now वाले बटन पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट एडिशंस है, जैसे प्रोफेशनल और standard edition, different different plan है और उस प्लान के अकॉर्डिंग इनकी कॉस्टिंग रखी गई है। कुछ कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो स्टैंडर्ड वाले वर्जन में आपको नहीं देखने को मिलती है, लेकिन प्रोफेशनल एडिशंस में बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो आप PDF document के अंदर आसानी से चेंज कर पाएंगे। ईजिली आप अपने PDF document को चेंज कर पाएंगे, ताकि आप जो है जैसे डिजिटल सिग्नेचर को चेंज करना हो, कोई इमेज को चेंज करना हो, कोई टेक्स्ट को चेंज करना हो, header footer को चेंज करना हो, वाटरमार्क को चेंज करना हो, ये सभी चीज़ें आपको प्रोफेशनल वाली वर्जन में मिल जाती है। जब आप PDFelement को इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको स्टार्ट यानी ओपन करने हैं और आप जो लाइसेंस खरीदे होंगे तो आपको अपने यूजर आईडी पासवर्ड से लॉग इन कर लेने हैं। आप ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं या ओपन फाइल पर क्लिक कर PDF file को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए कि एक PDF file है, computics lab की कुछ कंटेंट है। ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको हमारे इस वीडियो से कुछ प्रॉफिट और बेनिफिट हो रही है, कुछ सीखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आप देखिए कि Computics lab add text, add image, link, watermark, background, header footer, Bates number, बहुत सारे ऐसे एलिमेंट हैं जो PDF के अंदर आपको चेंजेज करने की ज़रूरत पड़ जाती है। तो अगर आप PDF document के अंदर कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, चाहे वो टेक्स्ट को ऐड करना हो, जो पहले से टेक्स्ट लिखी गई है उसे अगर आपको रिमूव करना हो, तो आप PDFelement software का यूज कर सकते हैं। ऐड टेक्स्ट पर क्लिक करते हुए कहीं भी आप ऐड टेक्स्ट पर क्लिक करें, एक छोटी सी बॉक्स बनेगी और जो भी टेक्स्ट ऐड करना चाहते हैं, जैसे subscribe our YouTube channel, yes my dear friend, ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, Computics lab यूट्यूब चैनल को, और इस तरह की टेक्निकल कंटेंट देखने के लिए। इस टेक्स्ट को लिखने के बाद ईजिली आप ड्रैग एंड ड्रॉप करें और जो पॉइंटर है उस पर आप एरो के माध्यम से इसे साइज रिसाइज कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग इस टेक्स्ट के फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं, जैसे बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, या कलर चेंज कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पर ग्रीन कलर अप्लाई कर रहा हूँ, और साइज को छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो सिंपली जो भी टेक्स्ट आपको ऐड करना होगा वो आप ऐड टेक्स्ट वाले टूल के माध्यम से PDF के अंदर एलिमेंट को ऐड कर पाएंगे, यानी टेक्स्ट को ऐड कर पाएंगे। अगर पहले से कोई टेक्स्ट लिखी गई है, सिंपली आप वहाँ माउस से क्लिक करें और जो भी टेक्स्ट डिलीट करना हो, इरेज करना हो या ऐड करना हो, सिंपली आप वहां पर टाइप कर दें, जस्ट लाइक अ वर्ड। जिस तरह से आप MS word में किसी भी PDF, किसी भी डॉक्यूमेंट को टाइप करते हैं और उसी तरह की फील आती है आपको PDFelement में। कोई इमेज अगर आपको PDF file में पड़ी हुई है तो उसे आप रोटेट करना चाहते हैं, रोटेट जैसे लेफ्ट और राइट, हॉरिजेंटल, वो सभी चीज़ें आप कर सकते हैं। साथ साथ PDF में जो इमेज है उसे आप उस इमेज को मूव करा सकते हैं, जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप करें। जिस लोकेशन पे भी आपको वो इमेज को रखने हैं, सिंपली आप उस इमेज को ड्रैग एंड ड्रॉप कर रख सकते हैं। कोई नया इमेज अगर आपको ऐड करने हैं तो आप ऐड इमेज पर क्लिक करें और आप जो भी इमेज, जैसे PNG, JPG और कोई भी फाइल फॉर्मेट आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, इमेज को ऐड कर सकते हैं। wondershare pdfelement बहुत ही कमाल की टूल है, बहुत ही वंडरफुल टूल है wondershare की तरफ से PDFelement, जरूर आप इसका इस्तेमाल करें। लिंक एलिमेंट के थ्रू आप यहाँ पर देखिए कि कोई भी पर्टिकुलर एरिया, टेक्स्ट एरिया हो या इमेज एरिया हो, उस पर्टिकुलर टेक्स्ट एरिया पर कोई क्लिक करे तो आप अपने वेबसाइट के ऊपर उसको रिडायरेक्ट कराना चाह रहे हैं तो आप अपने लिंक को यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दें। जब भी आपके PDF document के उस एरिया पर माउस से क्लिक किया जाएगा तो आपकी जो वेबसाइट होगी वो ओपन हो जाएगी। वाटरमार्क अगर आपको एडिट करने हैं, ऐड करने हैं तो सिंपली वाटरमार्क वाला एलिमेंट को ओपन करें, प्लस साइन पर क्लिक करते हुए आप इसके अंदर वाटरमार्क जैसे टेक्स्ट, PDF और इमेज के रूप में ऐड कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर एक टेक्स्ट लिख रहा हूँ, चलिए मैं लिखता हूँ कॉन्फिडेंशियल। कॉन्फिडेंशियल देखिए आप यहाँ पर इसे मूव करा सकते हैं। ओपेसिटी जो है कितनी परसेंटेज हो, लाइक 50%, 70%, 80%। जो वाटरमार्क की पोजीशन है वो अगर आपको चेंज करने होंगे, टॉप राइट बॉटम अपर जो भी आपको रखने हैं, लेफ्ट राइट जो भी आपको यहाँ पर पोजीशन डिफाइन करने कर सकते हैं। 0 डिग्री करेंगे तो हॉरिजेंटल वो एक स्ट्रेट हॉरिजेंटल टेक्स्ट हो जाएगी और पोजीशन अपने अकॉर्डिंग नीड्स के अकॉर्डिंग जो है चेंज करें। यहाँ पर आप प्रो पोजीशन ऑफ पेजेज को अनचेक करेंगे, प्री पोजीशन ऑफ पेजेज, तो यहाँ पर आप टेक्स्ट को रिसाइज कर सकते हैं, छोटा बड़ा कर सकते हैं। और साथ साथ अगर जैसे मैं यहाँ पर कॉन्फिडेंशियल को आपको प्रीव्यू में दिखा रहा हूँ कि कॉन्फिडेंशियल कहाँ कहाँ मूव हो रही है, तो एक बार आप पोजीशन पे जाएं और अपने सेंटीमीटर यानी वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल वाले एलिमेंट को एडिट करें और अप्लाई करें। तो पर्टिकुलर जो कॉन्फिडेंशियल यहाँ पर मैंने वाटरमार्क लगाया वो यहाँ पर एक पोजीशन के रूप में ऐड हो गई। हेडर फुटर भी जो है आप इसके थ्रू ऐड कर सकते हैं। किसी भी PDF document में अगर हेडर फुटर है तो आप उसे ऐड करें PDF document में PDFelement के थ्रू। लेकिन पहले से अगर कोई हेडर फुटर है उसमें कुछ आपको चेंजेस करने हैं, उसको हटाने हैं या उसको एडिट करने हैं, चेंज करने हैं, तो सिंपली टेक्स्ट जैसे आप एडिट करते हैं वैसे ही सिंपली सभी पेज के ऊपर जो भी हेडर फुटर होगी उसको आप डिलीट कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं। जो भी आपको यहाँ पर हेडर फुटर रखने होंगे जो पहले से ऐड है, अगर आप चाहें तो वो हटाकर आप PDFelement वाली जो हेडर फुटर है उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही कमाल की टूल है ये PDFelement। PDF document को एडिट करना बहुत ही आसान बना देती है ये PDFelement। जरूर इसका आप इस्तेमाल करें। साथ साथ ये जो wondershare की जो टूल है इनके वेबसाइट के ऊपर जब आप जाएंगे तो बहुत सारी ऐसी ऐसी वंडर टूल बनाई हुई है जिसे आप ज़रूर एक बार गो थ्रू करें और उसका इस्तेमाल करके देखें। ये PDFelement की जो डाउनलोड लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। सिंपली यहाँ पर बेट्स नंबर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बेट्स नंबर मैं यहाँ पर यूज नहीं कर रहा हूँ, कैंसिल कर रहा हूँ फिलहाल, लेकिन आप उसका इस्तेमाल चाहे तो कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से टेक्स्ट को एडिट करते हैं, ऐड और डिलीट करते हैं, इमेज को एडिट और ऐड और डिलीट करते हैं। चाहे तो आप PDFelement को के माध्यम से आप इस PDF document को क्रॉप भी कर सकते हैं, कॉम्प्रेस कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं अदर फॉर्मेट में। जैसे कि यहाँ पर एक कन्वर्ट वाली भी मेनू है, PDF convert to Word, to Excel, to PPT, to image, to text, to PDF itself। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि PDFelement के माध्यम से किस तरह से आसान बना देती है PDF document को चेंजेज करना। सेव करते हुए आप देखिए कि जो फाइल मैंने डुप्लीकेट बनाया था वो उसमें आसानी से चेंजेज हो गई है। और चेंजेज फाइल को जब आप ओपन करेंगे PDFelement के अंदर, तो PDFelement के अंदर भी ये ओपन होके खुल जाएगी, या आप अगर चाहें तो दूसरी PDF reader like Adobe Acrobat reader और फॉक्सिट रीडर या आजकल के जो ब्राउजर है उनमें अगर आप खोलेंगे अपने PDF file को तो वो भी आसानी से ओपन हो जाएगी PDF file. तो यहाँ पर आपने देखा कि PDF file अभी फॉक्सिट रीडर में खुली हुई है और जो भी आप चेंजेज अप्लाई किए थे वो यहाँ PDF के अंदर आसानी से चेंजेज कर पाए हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये PDFelement आप ज़रूर अपने वर्क स्टाइल में उसका यूज करेंगे अगर आपको PDF document किसी तरह की चेंजेज करने की आवश्यकता डे बाय डे पड़ती रहती है। तो PDFelement जो है आप यहाँ पर देखें कि टेक्स्ट पर मैंने क्लिक किया और हमारे वेबसाइट के ऊपर भी ये आसानी से रीडायरेक्ट हो गई। Learn like a pro, download PDFelement software to easily edit your PDF documents. So यहाँ पर आप PDF document को एडिट करने के लिए PDFelement का जरूर यूज करें। wondershare की तरफ से बहुत ही वंडरफुल टूल बनाई गई है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video. और इस तरह से आप अपना प्यार दिखाते रहिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करके। Thank you दोस्तों।